आप स्वागत है आज मैं आपको बैगन भाजा के रिष्टी सिखाऊंगे इसके लिए मैं चाहिए एक बड़ा सा बैगन एक तर्जने के लिए तेल एक बड़ा चमच चावल काटा एक बड़ा रवा एक चमच अधरक एक चमच लहसं का पेस्ट आधा चमच मिर्च पाउडर आधा चमच धनिया पाउडर वन फोर्थ हाल्दी पाउडर गरम मसाला चाट मंचूर पाउडर स्वादन साव नमा भुना जीरा चोटा चमच भुना जीरा अब हम इसको गोल गोल काट करके ऐसे पानी में डाल देंगे नहीं कि ये काला हो जाएगा थोड़ा मोटा ही काटे हमारे बैगन कटके तयार हो गए है अब थोड़ा सा पानी डालके सुख्य मसाले में हम इसका मरीनेशन कर लेगे हम आप ओना आप ंतर अ किसको नहीं है अ बढुम यहाँ है और बहुमा पार बदुम मत अ हाईब तया में हमा만हे खोड़ा आप खोड़ा आप ज़रा आप प्सक्ला हूँ कर लेंगे और इसे हम पांच मिनट के लिए छोड़ देंगे हमने पेश को दूनों तरह से लगा दिया था ये पांच मिनट हो गया है अब हम इस पर उपर जो है चावल काटा ऐसे ही छिड़क देंगे दूनों तरफ से और इसे हम फिर एक मिनट के लिए रख देंगे थोड़ा अलजाब हो जाए है अब यह अब जाब हो चुका है इस पर हम रवा डाल करके सेलो फ्राइए करेंगे यह तर नही है तर टूपर है अब जचाए अब पर हम चाल हो जाएए तियह तर देंगे तर के लिए इसा अषल perspective करेंगे दो अब देंगे जए है तर फिए राज़ से यह तर क्रेंगे पर देंगे करेंगे तर दो तर से जाएए पर रिधी जूँक्त लिग जकली हो में अटिक आपने में चर्शेम, ने लिखाल से सब्झास यहाँ अब इसे हम दो तीर बरब भी सेंख लेंगे गोल्डन ब्राउन होने ता किसे हम पकाएंगे बहुत ही अच्छा इसका कलार आए ऐसे फिर हम देख देते हैं थोड़ी दे के लिए अब ये बैगन भाजा बनके तयार है अगर आपको मेरी रिस्पी पसंद आती है तो आप इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करना न बोलें जिससे के मेरे वीडियो के निटिविशन आपको मिलते रहें